नमस्कार दोस्तों, यति नरसिम्हानंद के उल्टी गिनती अब शुरू हो चुकी है। यति नरसिम्हानंद पर अब लगाम लगना शुरू हो चुका है। अब जो एक्शन लिया गया है वो yogiadityanath की तरफ से लिया गया है दोस्तों, जिसे जानकर सुनकर मैं भी दंग रह गई कि चलिए उत्तर प्रदेश के सीएम कुछ तो अच्छा और बेहतरीन काम करते हुए नजर आ रहे हैं। yogiadityanath ने यति नरसिम्हानंद के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दे दिया है। उन्होंने क्या कुछ कहा है ये पूरी जानकारी आपको बताऊंगी। और भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता हैं जो यति नरसिम्हानंद को लेकर ये कह रहे हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, किसी भी धर्म के खिलाफ इस तरीके की बातें नहीं करनी चाहिए। कुछ बीजेपी के जो नेता हैं उनका बयान है, लेकिन कुछ नंद किशोर गुर्जर जैसे लोग हैं जो बीजेपी के विधायक हैं लोनी से, वो यति नरसिम्हानंद का समर्थन कर रहे हैं। तो ये सब देखने सुनने को मिल रहा है। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि yogiadityanath ने जो फैसला लिया है उस फैसले की चारों तरफ चर्चा हो रही है और कहा जा रहा है कि कैसे यति नरसिम्हानंद का जो बयान है उस बयान पर अब फाइनली yogiadityanath का आदेश और निर्देश दोनों दिया गया है। जी हाँ, आदेश भी दिया गया है और निर्देश भी दिया गया है। भारत समाचार के हवाले से खबर आ रही है कि क्या yogiadityanath कह रहे हैं। भारत समाचार के हवाले से आर्टिकल छापते हुए लिखा गया है दोस्तों कि मुख्यमंत्री yogiadityanath ने एक बार फिर से खुले तौर पर एक बड़ा संदेश दिया है। मुख्यमंत्री yogiadityanath ने कहा है कि किसी भी जाति, धर्म, मजहब और संप्रदाय से जुड़े हुए ईष्ट देवी देवता, महापुरुष अथवा साधु संतों के विरुद्ध अपमानजनक टिप्पणी अस्वीकृत है, अस्वीकार्य है। लेकिन इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि विरोध के नाम पर अराजकता भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आपको बता दें दोस्तों कि त्योहारों को मद्देनजर रखते हुए सोमवार को यानी कि आज मुख्य सचिव, डीजीपी, अपर सचिव गृह और अन्य विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ कानून व्यवस्था की समीक्षा करते हुए मुख्यमंत्री yogiadityanath की हर मत संप्रदाय की आस्था का सम्मान होना चाहिए, इस तरीके की आदेश उत्तर प्रदेश के अधिकारियों को दिया गया है। कहा गया है कि महापुरुषों के प्रति प्रत्येक नागरिक के मन में कृतज्ञता का भाव होना चाहिए, लेकिन इसके लिए बाध्य नहीं हो-, किया जा सकता है कि कोई भी व्यक्ति जबरदस्ती जो है उत्पात मचाता हुआ नजर आए धर्म के नाम पर। किसी भी व्यक्ति की, अ, आस्था के साथ खिलवाड़ कोई भी करेगा तो उसके खिलाफ कानून के दायरे में कड़ी से कड़ी कार्रवाई दिलवाई जाएगी। मुख्यमंत्री ने आगे ये भी कहा कि विरोध के नाम पर अराजकता, तोड़फोड़, आगजनी स्वीकार नहीं किया जाएगा। जो भी कोई ऐसा दुस्साहस करेगा उसे उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। मुख्यमंत्री ने पुलिस प्रशासन को दिए गए शारदीय नवरात्रि विजयदशमी का हर्ष उल्लास पर्व और शांति सद्भाव माहौल के बीच संपन्न कराने का भी आदेश दिया है। आप सभी को पता है दोस्तों, यति नरसिम्हानंद किस तरीके के बार बार बयान देते हुए नजर आते हैं। दोस्तों, आज तक आपने देखा है कि कैसे यति नरसिम्हानंद लगातार मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलते हुए नजर आते हैं। हर बार मुसलमानों की आस्था के साथ, उनके धर्म के साथ ऐसी उल जुलूल विवादित टिप्पणियां देते हैं जिससे मुस्लिम समुदाय के लोगों का सब्र का बांध टूट जाता है। इस बार तो मुसलमानों के सबसे प्यारे नबी के बारे में जो बयान यति नरसिम्हानंद की तरफ से दिया गया, आपने देखा कि देश के कई कोने से लोग सड़कों पर इकट्ठा होने लगे। महाराष्ट्र से लेकर दिल्ली, दिल्ली से लेकर राजस्थान, हर तरफ मुसलमान कौम के लोग जो है वो इसका विरोध जता रहे थे और कह रहे थे कि सख्ती के साथ कार्रवाई की जाए। यही नहीं, समाजवादी पार्टी की सांसद इकरा हसन ने भी एनएसए लगाने की मांग सरकार से की। अब सरकार एनएसए लगाती है या नहीं लगाती है ये तो वक्त बताएगा। फिलहाल yogiadityanath ने यति नरसिम्हानंद पर लगाम कसने, नकेल कसने के आदेश दिए हैं। अब देखना ये होगा कि yogiadityanath के बयान को पुलिस किस तरीके से लेती है, क्योंकि यति नरसिम्हानंद हमेशा ऐसी बातों को बोलकर कई दफा निकल गए हैं। धर्म संसद के नाम पर तलवार उठाने, मारने काटने की बात करने वाले यति नरसिम्हानंद हर बार उनको लगने लगा कि उनका कोई कुछ बाल बांका नहीं कर सकता है, धर्म के आड़ में वो अपना धंधा चलाते रहेंगे। लेकिन गिरफ्तारी हुई और गिरफ्तारी के बाद देखना दिलचस्प होगा कि क्या कार्रवाई होती है। अब देखिए, भास्कर के हवाले से खबर आ रहा है कि नरसिम्हानंद के पास 5000 लोगों की सेना है। गाजियाबाद में डासना मंदिर 4 लाख स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। मुसलमानों को एंट्री इस मंदिर में नहीं दी जाती है। करीब 4 लाख स्क्वायर फीट में फैले डासना देवी मंदिर को पूजने वाले लोग देश दुनिया में हैं। भास्कर की रिपोर्ट है। इस कैंपस में मुस्लिम धर्म के लोगों की एंट्री बैन है। बिना आईडी दिखाए एंट्री इस कैंपस में नहीं मिलती है। खुद की 5000 लोगों की यति नरसिम्हानंद की धर्म सेना भी है। करीब 25 पीएसी के जवान 24 घंटे सिक्योरिटी में तैनात रहते हैं। अंदर की व्यवस्था 200 से ज़्यादा वॉलंटियर संभालते हैं। इन दिनों ये मंदिर यहाँ के पीठाधीश यति नरसिम्हानंद के एक बयान की वजह से सुर्खियों में। गाजियाबाद के हिंदी भवन में 29 दिसंबर को एक कार्यक्रम के दौरान डासना मंदिर के महंत यति नरसिम्हानंद ने रावण और उनके भाइयों की तारीफ की और पैगंबर मोहम्मद साहब और कुरान को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी की। इसके बाद बुलंदशहर में लोग सड़कों पर उतर आए दोस्तों और पुलिस पर पथराव हुआ, लाठीचार्ज हुआ। सहारनपुर में भी पुलिस चौकी पर पथराव हुआ। यूपी के अलग-अलग शहरों में भी प्रदर्शन अभी भी हो रहे हैं इस यति के को लेकर। देश में मंदिरों में सुरक्षा के अपने नियम कायदे कानून बनाए हुए हैं, लेकिन डासना देवी में मंदिर में सुरक्षा के नियम जो है सबसे अलग बनाए हुए हैं। यहाँ आपको बिना आधार कार्ड दिखाए इस मंदिर में एंट्री नहीं मिलेगी। दरअसल इस नियम को लागू करने की एक बड़ी वजह बताई ये जाती है कि मंदिर के गेट पर एक बोर्ड लगा है, इस पर लिखा है कि यहाँ मुस्लिमों का प्रवेश पूरी तरीके से वर्जित है।
आगे हिंदू और मुसलमान की पहचान कैसे हो, इसके लिए महामंडलेश्वर यति नरसिम्हानंद आईडी प्रूफ वाला नियम इस मंदिर के लिए लागू कर चुका है। सबसे पहले किसी भी श्रद्धालु को मेटल डिटेक्टर गेट क्रॉस करना होता है। इसके बाद पुलिसकर्मी उसका आधार कार्ड चेक करते हैं, तब जाकर एंट्री रजिस्ट्री में उसको लिखा जाता है और फिर जाकर इन मतलब लोगों की एंट्री होती है और मुसलमानों को एंट्री इस मंदिर में नहीं दिया जाता है। तो ये सब कुछ जो है यति नरसिम्हानंद की तरफ से अपने जो मंदिर इन, इन्होंने जो यहाँ के महंत बने हुए हैं, ये सब कुछ लागू कर रखा है। अब आप सोचिए कि इस इंसान की मानसिकता क्या है और कैसी रहती है। आज तक आपने कभी किसी दरगाह में देखा है कि मुसल हिंदुओं का आना मना है, हिंदू इस दरगाह में नहीं आ सकते या मस्जिद में एंट्री नहीं कर सकते? देखिए, देश भर में जामा मस्जिद है, दुनिया में नाम है, हर कोई इस मस्जिद में आता है। निज़ामुद्दीन दरगाह है, अजमेर शरीफ दरगाह है। कभी आपने देखा है कि किसी भी धर्म को लेकर पाबंदी की गई हो किसी भी मस्जिद दरगाह? मुझे तो आज तक नहीं पता। लेकिन ऐसे जो लोग हैं जिनको महंत बना दिया जाता है और वो उसका किस तरीके से गलत उपयोग करते हैं, ये आपके सामने है। कोई महंत, कोई साधु संत किसी धर्म के ख़िलाफ़ नफ़रत करने के लिए कोई कैसे बोल सकता है? मुझे नहीं समझ में आता कि कोई पंडित हो, कोई मौलवी हो या कोई भी एक्स वाई जेड हो जो धर्म के प्रति नॉलेज रखते हैं, आस्था होती है, वो किसी धर्म के ख़िलाफ़ किसी धर्म को लड़वाने की कोशिश करे, आपत्तिजनक बयान दे, मैं उसे ना पंडित मान सकती हूँ ना मौलवी मान सकती हूँ। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।